नमस्कार दोस्तों। दोस्तों बहुत लोग हमसे पूछते हैं कि सर हम लोग जब रूफ लेवल में वाल बीम देंगे, जिसको बहुत लोग वाल बीम बोलते हैं, उसका अगर पाँच इंची के दीवार पे वाल बीम का साइज क्या देंगे। ये कन्फ्यूजन कहाँ से क्रिएट होता है मैं आपको बता रहा हूँ कि जनरली क्या होता है कि जब हम लोग सात फीट के हाइट में लिंटल बीम देते हैं, जिसको बहुत लोग टाई बीम भी बोलते हैं, लिंटल बीम भी बोलते हैं, और, और वहाँ पे जो हम लोग उसका बीम का साइज़ देते हैं, क्योंकि वाल रहता है मेरा पाँच इंची का, पाँच इंची का क्या देते हैं हम लोग, पाँच इंची इंटू छः इंची का साइज़ देते हैं। अब ये कन्फ्यूजन आगे और क्या आता है कि भाई अब हम छत लेवल में लटक बीम दे रहे हैं, जिसको बहुत लोग टाइप लटक बीम बोलते हैं, बहुत लोग उसको जो है आपका जो है वाल बीम बोलते हैं, बहुत लोग रूफ बीम बोलते हैं। अब क्या उसका भी साइज पाँच इंची के दीवार में पाँच इंची का दे दे विथ चौड़ाई उसका, जहाँ पे दस इंची है वहाँ तो कोई दिक्कत ही नहीं, दस इंची का आराम से दे दिए। अब यहाँ पे हम आज हम आपको यही बताएंगे वहाँ पे क्या साइज़ का देना है, और अगर देना है तो भाई कैसे उसका शटरिंग करेंगे, शटरिंग स्टेजिंग करेंगे और साइज़ क्या होगा। चलते हैं देखते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देखिए, ये आपका मतलब रूफ लेवल के स्टेजिंग का काम चल रहा है। अब यहाँ पे क्या है, जहाँ पे आपका नौ इंची का वाल, जिसको बाद में प्लास्टर दस इंची हो जाता है, नौ इंची के वाल में आप आराम से जो है दोनों साइड से पट्टा मारिए, आपका नौ इंची का बीम बन गया। लेकिन जहाँ पे आपका पाँच इंची का वाल है, जिसको साढ़े चार इंची है, टाई बीम तो दे दिए हम पाँच इंची का ही, लेकिन उसके ऊपर लटक बीम कैसे दे, वाल बीम कैसे दे। तो इसके लिए सिंपल सा क्या है कि भाई क्या फंडा कि आपको कोपला निकालना पड़ेगा। पाँच इंची का आपका ये रहता है ब्रिक का साइज, चार इंची और आपको निकाल के जो है ऐसे नीचे से स्टेजिंग करके उसको बढ़ाना पड़ेगा। उसको बढ़ा कितना करना पड़ेगा, नौ इंची। जैसे ये नौ इंची का ब्रिक है, इसके ऊपर आप आराम से दोनों साइड से शटरिंग मार दीजिए, सपोर्ट, और आप बीम डाल दीजिए। लेकिन ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। और यहाँ पे टाई बीम भी जो है, जो कि आप सेवन सात फीट में देख रहे हैं, वो भी आपका नौ इंची इंटू छः इंची का, इट्स ओके. टाई बीम में तो कोई इशू नहीं है। अब यहाँ पे देने का तरीका देखिए और उसका फेस किधर रखे। बहुत लोग बोला सर रूम में अजीब दिखेगा, वहाँ बीम बीम दिखेगा, तो क्या हो गया भाई बीम दिखेगा तो। आप रूम का फेस से मत लीजिए, बाथरूम का फेस से इधर लीजिए। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि उस साइड आपका रूम है और ये आपका बाथरूम एरिया है, तो बाथरूम एरिया में जो कोपला निकाल दिया गया है, जो कि आपका ग्रुप टाइप का दिखेगा आपका, तो नीचे सपोर्ट रहेगा। फिर पहले बीम को बढ़ाना है चार इंची और फिर साइड से सपोर्ट मार देना है ना, कमाल की चीज़।
तो ऐसे आप चला सकते हैं। अब यहाँ देखिए नौ इंची का वाल था तो नौ इंची में भाई ज़रूरत ही नहीं है, ये आपका पाँच इंची का वाल है तो पाँच इंची में आपको ज़रूरत पड़ेगा इस तरह का देने का। हाँ, गलती से भी कभी भी आप ये ना सोचे कि वह हम पाँच इंची के दीवार में भी जो है रूफ छत का बीम जो है पाँच इंची का दे देंगे, ये बिल्कुल गलत है। आपको नौ इंची का बीम देना है, ये ध्यान देना है आपको। और अब उसका थिकनेस की विड्थ डेप्थ की बात करें एज पर डिज़ाइन के अनुसार एक एवरेज मैं बताता हूँ कि आपको बारह इंची मतलब एक फीट थिक जो है डेप्थ देना है। अब उस एक फीट डेप्थ में आपका इंक्लूड रहेगा पाँच इंची का छत भी, मतलब आपका लटक जो ओनली दिखेगा तो बारह इंची माइनस पाँच इंची तो सात इंची का ही लटक दिखेगा। ऐसा नहीं कि छत के बॉटम से आपको पहले बीम ढाल दिए तब जाके छत डालिए, वो गलत होगा। ऐसा बिल्कुल मत कीजिएगा कि मतलब क्या है कि बारह इंची में से पाँच इंची पार्ट आपका छत के सरिया में जाएगा, छत में जाएगा और सात इंची आपका नीचे लटक करके रहेगा। ऐसे ही जो है एग्जीक्यूशन काम होगा। ये बेस्ट तरीका है कभी भी। और आपका इसके जैसे इस रूम का फेस में देखिए पूरा प्लेन दिख रहा है, पता भी नहीं चलेगा, बस बाथरूम में आपको दिखेगा भाई बीम दिख रहा है। लेकिन बीम दिखने में क्या प्रॉब्लम है भाई, मतलब वो भी साइड से दिखेगा वाल के ऊपर। ऐसे ही जो है आप जब घर बनाते हैं ये सब चीज़ आपको ध्यान में लेकर के चलना है, जिससे क्या है कि भाई आपका घर मजबूत बन सके। और, और एक और चीज़, अगर आपका लॉन्ग स्पैन है, मतलब एक कॉलम दूसरा कॉलम भी ज़्यादा है, तो वहाँ पे आप गलती से भी जो है आप हिडन बीम, जिसको बहुत लोग फ्लैट बीम बोलते हैं, बिल्कुल नहीं दीजिएगा। मैं बहुत लोग को बोलता हूँ छत में हिडन बीम देने के लिए मना करता हूँ, वहाँ पे आप लटक बीम दीजिए। बहुत लोग यही रहता है कि भाई रूम में बीम ना दिखे, ऐसा नहीं है, स्ट्रेंथ उसमें आपका बहुत कमज़ोर हो जाएगा। आपको लटक बीम, जिसको आप लोग वाल बीम बोलते हैं, वाल बीम क्यों बोलते हैं भाई, हर एक वाल के ऊपर बीम रहता है इसलिए वाल बीम बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, जरूर ध्यान दीजिएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको जरूर जो है बहुत कुछ सिखाया होगा, और अगर ये वीडियो पसंद आया जरूर उसको जो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। नीचे थैंक्स का टैब है, जो दिल बना होगा ना उसमें से डॉलर लिखा होगा, वहाँ पर क्लिक करके आप हमें सपोर्ट भी कर सक-, कर सकते हैं। और ख़ास करके हमारे चैनलवा को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि जैसे ही आप हमारे चैनल सब्सक्राइब करेंगे उसके बगल में बेल आइकन बन जाएगा, उसको क्लिक कर दीजिएगा। उससे बेनिफिट बस ये होता है कि जब जब civil engineer deepak kumar कोई नया वीडियो आपके लाएगा सबसे पहले अपने नोटिफिकेशन में दिखेगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों।